हेलो डियर स्टुडेंट्स, क्लास 12 में एक चैप्टर है इवनूशन, इवनूशन जो है आपके नीट के एक्जाम में दो से तीन कुस्चन लेके आता है, और अगर आपके भागी चमक गई तो यह चार कुस्चन लेके आता है, मतलब चार कुस्चन आपके जेव में यह टॉपिक लेके आता है और इसकी जो नियू गोती है वो अनिमल किंगडम पर रखी जाती है, इनिमल किंगडम का सिलेवन का चैप्टर है जिस पे यह चैप्टर बेस्ट होता है, बेस्ट मतलब इसके जो एक्जाम्पल्स हैं जो इसके कांसेट हैं वो इनिमल किंडम से लिये जाते हैं, मैं आपको एवलूशन के बारे में थोड़ी सी आपको जानकरी दे दूँ, पहले बेस्ट जानकरी आप लेने कि एवलूशन माने होता है कि किस तरह से एक सिंपल लाइफ का या सिंपल सेल का डेपलाप्मेंट हुआ, अगर हम आपसे खूच हैं कि सिंपल सेल क्या होती है तो आप कहेंगे सर सबसे सिंपल सेल जो है वो प्रोकारियाटिक सेल है, उसको हम इस Pr prominRe devotion मे बढ़ते हैं evolutionsं में विलीडिडर चार Topics होते हैं पहला Topic होता है search Origin of Life दूसरा होता है Audiences of organic Evolution तियसरा होता है depरies of organic evolution और और चौथा होता है human evolution जिस्में Origin of Life के बार जो दूसरा Topic होता है वो evidences of organic evolution होता है organic evolution माने आप पहले समझ ले अभी तक जो development हुआ है तो 2020 का पहली सिंपल सिल से अभी तक का जो भी कास हुआ है उस development को हम लोग आर्गैनिक Evolution केते हैं ये अप्रोपनी दिमार में अच्छे से रख लेना है अब पहली सिल से लेके अभी तक का जो भी कास हुआ मनलब ये prokaryatic cell से आज इस mammal का higher animal का भी कास हुआ उसके जो प्रमार है क्योंकि आप तो कहें कि सब प्रमार दीजिए उसका evidence दीजिए क्या ऐसा हुआ जी हाँ हम आपको evidence लेते हैं और उस evidence में हम आपको ये proof करके दिखाएंगे कि किस तरह से पहले simple cell से इस complex higher animal की origin हुए तो मैंने heading डाली है evidences of organic evolution organic evolution माने पहली simple cell से complex higher organism का development जो हुआ उसको हम लोग इस organic evolution में बढ़ते हैं इसमें हम लोग evidences जो देखते हैं वो जो पहला evidences है जो पहला evidence है वो है evidences from connecting link ये पहला evidence आपको देना है evidences from connecting link मतलब हम इस evidence से ये proof करेंगे कि किस तरह से simple cell से complex cell का development हुआ तो connecting link में किसे connecting link कहते हैं तो connecting link ये अगर आपको definition लिखना हो तो ऐसे organism ऐसे जीव contains organism, contains, contains characteristics of characteristics of two taxonomic, taxonomic groups जो जो character carry करता है जो अलग-अलग दो group है दो अलग-अलग फाइलर है दो अलग-अलग class है उनकी जो character carry करता है ये हम दो connecting link करते हैं कनेक्टिंग अगर हम एक examples देखें अगर हम लोग माईजीस के examples देखते हैं इसमें जो सबसे पहला example आता है वो आता है वायरेसिस का कि यह वायरेसिस कनेक्टिंग लिंग के पहले example होते हैं इस पर वायरेसिस का नाम में जैसे यह लेटा हो मुश्कूलाते हैं आप करते सार इसको कौन नहीं जामता है COVID-19 से पुरा वर्ड सफर कर रहा है अगर आप RSS को देखे तो यह चो RSS है यह connecting link है connecting link between non-living and living जे पहला connecting link है जो मैं आपको explain कर रहा हूँ RSS ऐसे आर्गलिजम है जिनमें दो तरह के characters है एक उनमें non-living का character है और दूसरा उसके living का character है मतलब अगर हम अपी current में आप से बात करें 2020 में पूरी दुनिया इसे सफर कर रही COVID-19 से तो यह जो RSS है यह RSS दो बाते बताते है पहली बात यह बताते है कि यह complete cell नहीं है अगर आपने पढ़ाओबा तो cell theory का exception है इसमें जो एक complete cell में structure होना चाहिए वो structure नहीं है पहली बात दूसरी बात यह है कि वारेसेस यह बताते है कि नाल लिविंग से लिविंग की ओरजिन हुए जब आप evolution पढ़ते है evolution में एक सब पढ़ते है biological evolution biological evolution में आप यह पढ़ते है कि किस तरह से complex organic compound से पहले cell का development हुआ यह वारेसेस उसको explain करते है वारेसेस यह explain करते है कि किस तरह से नाल लिविंग से living का origin हुई मतलब अगर हम मोटा मोटा कहें simple भासा में कहें सामाने भासा में कहें तो नाल लिविंग से living की origin हुई है दूसरा example देखिए दूसरा अगर example हम लोग देखें connecting link का तो यह example है yuglina आप लोगों में जाता तर लोगों ने इससे देखा होगा yuglina yuglina को अगर देखा जाए तो मैं बार-बार इन सब्दों का इस्तवादना करके मैं सीथे यह लिखता हूँ कि yuglina जो होता है वह connecting link होता है plant का और animal का बेटा आप सब सारे लोग जानते हैं कि इस दुनिया में जो पहली से लाई थी तो blue green algae आई थी blue green algae क्या है उसमें silval पाए जाती है chlorophyll पाए जाता है तो आप यहीं तो को लोगों ने राट यह plant है मतलब दुनिया में पहली में प्लांट का development हुआ और उन प्लांट से हम animals का development हुआ तो देखिए यहां क्या लिखा है connecting link इसे डैस ने समझाए यह connecting link है between plant and animal तो आप उसे प्लांट का क्या character है तो प्लांट का इस पे character है किसमें chlorophyll पाए जाता है क्या पाए जाता है chlorophyll पाए जाता है इस पे animal का क्या character है animal का यह character है किसमें silver नहीं पाए जाती है आपको और पता होगा कि जब sunlight होती है फोटो synthesis करता है sunlight नहीं होती तो यह हमारी जैसा nutrition करता है जब animal sunlight के presence पे nutrition करता है तो हम उसे holophytic कहते है और जब animal हमारी तरह करता है हम NKT जैसे जो NKT हम जैसे खाते है जैसे हम लोग चावीन, वर्दा, पिज्जा खाते है उस तरह से animal खाता है तो उसे holojoic nutrition कहते है इस animal भी दोनी nutrition है इसलिए इस तरह की nutrition को mixotropic nutrition कहते है लेकिन हम अगर evolution के respect में यह बासन है तो evolution यह कहता है कि plant से animal का development हुआ यह बता है evolution हमारा तीसरा example आप देखिए जहां से पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है subject बहुती खुमसूरत है इतना खुमसूरत कोई देखती नहीं होता है मैं बोड़ की तरफ यह बात कह रहा हूँ मैं आपके सामने फिर आपके एक बात बोलता हूँ मैंने क्या कहा के सुना नहीं मैंने यह कहा कि यह subject बिचना खुमसूरत है उतना कोई खुमसूरत देखती नहीं होता है तो जैसे देखिए बोड पे क्या लिखा है लिखा है स्पोणिया तो प्रोटीन स्पंजिया भी connecting link है तो अगर आप प्रोटीन स्पंजिया के बारे में लिखते हैं ऐसे लिखे यह connecting link इसके बीच में है बिडवीन यहां लिखे वेटा प्रोटो जोवा बिडवीन प्रोटो जोवा एंड पौरिफेरा मभा अब आप 11 में जाके पुरानी एपिसोड करें जब आप 11 में परते हैं यह मलकी रहा में तो सबसे क्या है जब के से बता हैं इसमें अंईबबा ँनिवा है इसका मतलब यह हुआ कि 직접 है। इससे यह पता चाह 활िश घृता है कि अन्मिल का विकास हुआ हम दो चीज़े एक साथ वठ रहे हैं एक कंद जीम डीर है और हम एक एक अब्सिन पड़ Rainbowstone हम यह पढ़ रहे हैं कि नाल लेगिं से लिलीं के औरिजिन हुई, प्लांट से अनिमल के औरिजिन हुई, प्रोटो जबसे वारि फेरा के औरिजिन हुई अगर आप next connecting link में देखते हैं तो देखिए मैंने बोड़ पे क्या लिखा है देखिए मैंने लिखा है peripetus ये एक animal है इसके बारे मगर आप देखें तो ये ही connecting link है connecting link है between लिखिए भिया between any leader between any leader and and ये देखिए दो फाइलाम के नाम लिखे अगर आपको पता हो को तो एनलीडा एक फाइलाम है जिसमें true segmentation पाए जाता है true segmentation क्या होता है body जो है segment की रूप में arrange होती है body में से छोटे छोटे छले पड़े होते हैं उन segments को metamere करते हैं उनके arrangement को metamere segmentation कहते हैं मतलब एनलीडा में वही जी रखा जाएगा जिसकी body में segment पाए जाते हैं अर्थो पोड़ा को देखें भाई अगर आर्थो पोड़ा आप देखते हैं आर्थो माने jointed होते हैं jointed, jointed बने जूड़ा दूआ आप परते हैं पोड़ा माने बालो जी में पैयर हुआ इस पैयर को बाया होंए पोड़ा पहते हैं तो पूरी भी भी नी क्या होँ यार्थो पोड़ा है jointed, legs मतलब यह जो एनली मल्द पेरी पेटर से इसमें दो करिक्टर है दो फाइलं के करिक्टर है दो phylum के character किसके किसके में एक phylum के character है Invida का मतलब इसमे टू segmentation पए जाता है दूसरे phylum के character है Arthrocoda के character है मतलब इसमे जोंटुेटed leigस पाई जाते है तो दो phylum के character पेरी करता है एक आप और explain करता है दोस्द क्या explain करता है मैं अगर आपसे कूछ को कि यह लिड़ा higher phylum है कि आर्थोपोडा है तो आर्थोपोडा है इसका बखल लब यह हुआ कि इस आर्थोपोडा के आर्गनिजम के ओरिजिन इस एंडला के आर्गनिजम से वही है और इसे कौन explain कर रहा है? अगर आप इसका next example देखें तो इसका next example है उसे नियोपिलाइना भी है एक चास मैंने आपको नहीं बखाए यह जो नियोपिलाइना है यह लिविन फॉसिल है लिविन फॉसिल है पहले फॉसिल माने समझेए फॉसिल माने होता है मरे युमें जीव के जो ओसे होते हैं उसे सिसीच जिनके मेंबर्स की संख्या इस वर्ड में काफी कम है उन्हें हम लिविन फॉसिल कहते हैं तो नियोपिलाइना कनेक्टिंग लिंक होने के साथ सा लिविन फॉसिल है मतलब यह कभी भी दुनिया में खता बूसकता है अगर आप इसकी कनेक्टिंग लिंक देखें मुलस्का में अगर आपने मुलस्का पढ़ा है इन दोनों फाइलम का अधिन आपको पीछर टेस्ट पताया कि इन रिविन प्रूस सेग्मेंटेशन पाए जाता है उन सेग्मेंट को मेटा मियर कहा जाता है मेटा मियर के अरुमेंट को मेटा मेरी सेग्मेंटेशन कहा जाता जाएं मॉलस्क की बात्या जाएं मॉलस्क का प्योड की ओरिजिन जो है लेटिन रहाशा के मॉलस्क टर्म से हुई मॉलस्क वहने होता है मॉलस्क वहने होता है soft nut-bodied animals जिनकी skin बहुत है soft है एकदम soft skin है जाएं मैसूश मत कीजिएगा नहीं आप कुछ और सोच बैठेंगे इसकी soft है तो इसका मॉलस्क का है वह यहाँ मॉलस्क का है यहाँ मॉलस्क वहाँ नहीं है पिर हमसे पुछा भाई क्या कहते है उमने का इसकी उपर calcium carbonate की एक layer लगा दो तो इसकी इंग्रीजी भी shell यह सिच इड़ल इस soft human की उपर उन्हें एक शिल अला दी इसका नाहीं होगे इसका मतलब यह हुआ यहाँ फोकस करें यह देचे क्या नहीं है नियोकी लाइना इस नियोकी लाइना में दू करेक्टर्स है एक एनिड़ा का करेक्टर है एक मॉलस्का का क्या करेक्टर है तो सेग्मेंटीशन है मॉलस्का का क्या क्या करेक्टर है तो सेग्मेंटीशन है म मुलसका की और जी अब आप देखिए कैसे जीवन का दिकास हो रहा है एक दिए और देखिए कसम सगर न मजायकत बताईएगा हम मजा लाने का पूरा प्रयास करेंगे देखिए देखिए गरिया वेलेनो यह किसी काल का नाम नहीं है पूरा नाम देखिए इसका पूरा नाम है वेलेनो ग्लासस यह इनिमल है बालोगी में संद बड़े भारी भारी होते हैं इतने भारी होते हैं इतने भारी होते हैं कि आदमी धान से गर जाता है वेलेनो ग्लासस को यह जीवन पिकल के बाहर आ जाती है किसके वीज की नान-काडेटा की नान-काडेट्स and काडेट्स अब आप यहां पर इस वात को समझें, पहले मैंने इससे अंडलाइन किया, हम लोग अधिकार की बड़ी चिंता करते हैं, तो काड़ेट्स के लहा है हम काड़ेट्स हैं यह जो व 되고- Kuris fluidsuesto क्राओं हो तुम कहाडेट्स हो जितने ही आप देख रहें दो पैरों पिखने वाले लोगे कि सब काड़ेट्स हैं चार तरों के लब चलने माले सब काड़ेट्स ऐसा नहीं है काड़ेट्स को समझने के लिए दिल हमेशा बेंटल साइड में होना चाहिए तो फिर से मैंने क्या कहा कि अगर आपको काड़ेट्स समझना है तो दिल कहा होना चाहिए दिल बेंटल साइड में होना चाहिए जब दिल बेंटल साइड होगा तिसे कहां के बेंटल साइड हाट पड़ा हुआ है किसी की अर्मिजन का अगर हाट बेंटल साइड में है तो कार्डेट है किसी में रेड की हड़ी में तो कार्डेट है किसी पूंच निकले में तो कार्डेट है किसी इंगल स्विट से तो कार् इस आप सूने करिक्टर चू नहीं चाहता हुआ। HELat छे यह श्यूव ज़ाओ तो बाइलो ग्लास्ट मुझ sought? जिसमें दो फाजटर। के चारिक्तर। एक चारिक्टर नांจะरें को हैं नां कार्डेंट्स का रकारिक्टर थिसके पास पास। इसे जो हमारी vertebral column में यह नहीं है, जब कि यह भारा डार सुसाइड है, तो vertebral column इसके पास नहीं है, तो vertebral column नहीं होती नान-cardiates, लेकिन cardiac का क्या करिक्टर इसके पास? जब इसके embryo का development होता है, तो इसमें gillslips पाई जाती है, gillslips cardiac character है, मतलब इसमें gillslips पाई जाती है, त है, heart mental side होना चाहिए, cardiates में, यहां पर heart dark side में है, तो यह non-cardiates का करिक्टर है, लेकिन यह बताता है, कि cardiates की origin non-cardiates होनी, तो इस तरह से अगर आप देखें, तो कितना गचप का arrangement नीच्चर ने बनाया है, कि non-living की origin livings है, plant की origin animals है, प्रोटो जोग की animal porphyra सै, porphyra की, arthropoda की origin animals है, molaska की origin animals है, cardiates की origin कहां से non-cardiates है, एक email और देखें, एक email आपको और देखना पड़ेगा, यह देखें, चिमेरा, चाहिए आप इससे चिमेरा कहें, चाहिए इससे आप काइमेरा कहें, आपको जो पसंदा है, आप वो कहें, आपके मन पर चलता है, जो आप पहें, यह भही कहेंगे, इसके अगर आप connecting link देखें, ऐसे देखें, मैं लिक देता हूँ, between, लिक दिया मैंने, बे पांड़ेगों को मैं लग लिए, क्या लिखा मैंने देखें, between cartilaginous fishes, between cartilaginous fishes and, and bony fishes, यह देखें, तो अगर आपको पता होगा भहिया, तो cartilaginous fishes को contact face कहते हैं, bony fishes को astic face कहते हैं, common sense का इस्तमाल करिए, हम बढ़े बहुत ही धिमान जिये हमें दुनिया के, तो cartilaginous मतलब होगा, जिए वो fishes, वो चलिया, जिनमें cartilase पाजाता है, अगर आपको cartilase पतना है, अगर आपको cartilase पतना है, तो आपको खान ऐसे प जिन फिसे से बोन्स पाई जाती है, वो जिनमें बोन्स नहीं पाई जाती है, तो यह मतलब होगा कि बोन्स पाई जाती है, तो यह मतलब होगा कि बोन्स पाई जाती है, तो यह मतलब होगा कि बोन्स पाई जाती है, तो यह मतलब होगा कि बोन्स पाई जाती है, तो यह मतल इस खेखा रहा हुँ अगला जो इक्जाम्पल है इस और ये पहली मैं आप इसके बारे बता दून है तो मैं ऐसे मालेक हूँ कि आपको फैबरेट हीरो अक्षे कुमार है उसके एक मुवी आई थी मिल्ला नंबर 786 उसके एक गाना था बावरिया ओवारिया असीं के लिए गाया था वह देखता हूँ तो आर्कियो पैडिक से बावरिया करो से आप क्या जर्मनी में एक जगा बावरिया है जहां पर इसको विल्शन नाम के सांटिस्ट ने खो जा था तो बावरिया गाने से आप करो जगा कौन सी है जर्मनी है यह इसका एक भी मेंबर इस जाट का इस दुनिया में अब नहीं है जब किसी जाद का नेमबर नहीं है और यह आर्कियोप्तेरिक्स जो है यह connecting link है मैं लिक दो पुरी बात आपको यह connecting link है between reptiles and birds यह reptiles और birds का connecting link है अच्छा देखे मैंने रखेल का connecting link लेकिन यह जीव दुनिया में नहीं रह गया है तो आप चाहें connecting link लिखें और चाहें आप यहाँ पर missing link लिखें missing link मतला जो जीव दुनिया से समाफ्थ हो चुका है last और final evidence और फाइनल एविडेंस आर्कियोप्लूशन का connecting link के difference में यह देखिए यह जीव है जिसका नाम है एकडीना है और इसका छोटा भाई है उसका नाम प्लेटीपस यह दो जीव है इंग दो जीव के बारे माँ आप सुलीजें यह एकडीना और प्लेटीपस है मैं connecting link ने लिखे सीधी बिडवीन लिखता हूं आप लिख सकते हैं बिडवीन connecting link है बिडवीन reptiles and mammals reptiles and mammals पले आप reptiles समझ लीजे reptiles जो है हाँ reptiles जो है वो creeping करते है और mammals जो है हम लोग है तो इन जोने animals में reptiles का भी character है, mammals का भी character है फटाफट में आप बताते हूं reptiles का क्या character है यह obi perus हैं अंडे देते हैं इनमें cloaca पाई जाती है और इनमें carpus callosum absent होता है mammals का क्या character है इनके male और female जो parents है उनमें memory glands active होती है final view आप देखिए photo effect वारस इस बताते है एक non living living के origin हुई यूगलीन हो बताता है कि plant से animal के origin हुई proteus पंजिया बताता है प्रोटोजवा से porifera के origin हुई peripatis बताता है निल्दा से arthropoda के origin हुई new plan बताता है निल्दा से molluska के origin हुई बताता है नं काइड़ेस के origin हुई chimera कहती है कि cartling has species से बोरी species के origin हुई और साथ यह archiopterics प्रिप्टाइब से वर्ट के origin हुई और यह साथ दोनों लग चाहता है एक रटाइब से मैमस के origin हुई यह जो पाप अनिमल है इस दुन्या के आप मैमस कहते हैं जिनमें मैमी पाई लाती है जो अपनी मदर को मममा कहता है तो इस मममा की origin अगर आप देखे है तो इस ना लगी के निमल से हुई इस तरह से connecting link एक simple cell से एक complex cell के बारे में बताता है एक्स्मान करता है हाँ तो अब आपको मैं evidences जो organic evolution पढ़ा रहा हुँ उसमें आपको दूसरा evidence पढ़ाता हुँ जो इस organic evolution का दूसरा evidence है उस evidence को हम लों कहते हैं evidences evidences from vestigial organ यह organic evolution को proof करने वाला दूसरा evidence है देखे हेडिंग क्या पढ़े है अगर आप रेडिंग देख रहा है रेडिंग में लिखा है evidences from vestigial organ तो अब इसमें आपको क्या सीखना है इसमें आपको सिर्ष vestigial organ सीखना है अगर अगर आपको सीखना है तो मैं vestigial organ कांपकर के लिखाता है जो आपको कोई teacher छोटी सोचिये छोटी क्लास में आपको लगता तक कांपकर कुथा वाथा जाना दंड होता था लेकिन आपको कांप तो पकड़ रहे थे कांप साथ अपने आप vestigial organ को भी पकड़ रहे थे मतलब जो ये ये यर पिलना है, ये vestigial argon है, कैसे है, आज ये देखते हैं, तो सबसे पहले हम लोग vestigial argon की definition देख लेते हैं, तो definition क्या होती है vestigial argon की, तो अगर आप vestigial argon की definition देखें, तो इसकी simple सी definition है, कि दोस आर्गंस बिकम्स रिडूस्ट या इनेक इनेक्टिब लिग इनेक्टिब काप दूरिंक कोर्स औफ इबूशन यह देखिए during course of evolution इसका मिलब क्या हुआ क्या सिखाना चाहरा हूँ मैं आपको यह सिखाना चाहता हूँ कि जिस समय evolution हो रहा था उस evolution के दौरा आपने एक बैग्यानी का नाम पहूँगा लेमार का लेमार का लेमार का ने कहा कि use and disuse our organs जिन आरेमस का आप इस्तेमाल करेंगे उन आरमस का development होगा, वो विक्सित होगे जैसे आपको आप लिमाग का इस्तेमाल कर रहा है तो आपका लिमाम würdenगा और जिन आरेमस का इस्तेमाल नहीं करेंगे वो फस्तेमाल कर देंगे उनके function जोने अब हो जाएंगे तो कुम लाके मैं यह कहना चालता हूं कि जो यह evidences सपोर्टर साफ लैमार्खिज्म हैं मतलब यह जो evidence यह लामार्ख की है यह जरे मने क्या लिखा था कि पहले आप यह अपन्स करें हूं कि किसी तरह से आपके दिवाड में यहां दो'? यह जो विडेंस से यह लेमार की concept को support करता है लेमार क्या कहते है था? लेमार साथ कहते है था कि use and issues of organs जिन organs का आप इस्तेमाल करेंगे वो organs develop होंगे और जिनका इस्तेमाल आप नहीं करेंगे और काम करना बंद करनेंगे तो उसमें वारा organic evolution काना है मतलब यह विडेंस है जो लेमार की उनको support करता है और वेस्तेमाल किसे कहते है जो organs evolution के दावरान काम करना बंद कर दी है जिनके function अब बिलकुल active नहीं है जो inactive है इपने function में उन्हें हम वेस्तेमाल कहते है अगर हम लोग human में देखें अगर आप एक्जांबस देखें तो यहां मैं रेडी डावरा हूं वेस्तेजियल आर्गन इन human मनुस्समें वेस्तेजियल आर्गन कितने होते है कौन कौन से आर्गन है जो वेस्तेजियल आर्गन है और उनके नाम क्या है उनके पहले function क्या थे अगों क्या कर रहे हैं उनका development आप देखें तो मनुस्समें जो वेस्तेजियल आर्गन है उनकी total संख्या आपको विश्वास नहीं हो दाई इसाम के पे 180 है question आप रहिए total मनुस्समें वेस्तेजियल आर्गन कितने है अईसे कितने आर्गन सो जो काम ली करते हैं तो आप आप देखें 180 वेस्तेजियल आर्गन दिमने पड़े होते हैं जैसे सबसे पहले सबसे पहला जो वेस्तेजियल आर्गन है अगर उसका हम लोग नाम लिखें तो आप ये देखें सबसे पहले विस्टीजल आर्गन को गर हम देखें किसका नाम है देख मेटा इसका नाम है निक्टी टेटिंग मेंब्रेन नाम क्या है इसका निक्टी टेटिंग मेंब्रेन कहां पाई जाती है अखियों के जरोखों में पाई जाती है अखियों के जरोखे क्या है क्या है अख तो अपर आएलिंग आएंगी तूद देख रहे हैं। तू अपर आएली लोग होचा जार वितो किनारे हैं, यह किनारे विरल थे jsुचर को चाहर से पिंक कलर कोह में कीकुरं safer means या इसका दूसरा नाम है प्लीका सेमी लुनेरिस ये नाम है या इसका नाम थाड़ आइलेड भी है नो किसम समझेगे? नहीं समझे? अखिये पीछ रोखे, याद रख जो अखिये ये हैं, और इनकी पीछ में इज़ रोखे हैं ये जो आप प्लीका सेमी लुनेरिस है ये जो आप पील कलर का किनारी कारना पर देख रहे हैं दोनों तरफ ये थार्ड आइलेड है जो इनकी मस वाटर गर रहते हैं, जिनकी एक्वाटिक लाइफ है उनकी मस पे पूरी आखों को उपर होती है और उनकी आखों को प्रोटिक करती है कभी आप मेडर देखें, मचली देखें पानी में इसे तैरती रहती है, आखें खुली रहती है लेकिन उनकी आखों में कोई नुक्षान नहीं होता है तकि उनकी आखों को प्रोटिक कर रहा है ये प्रोटिक कर रहा है यह 3rd I. मतला हमारी नार्ग में वे घस्टीजल आर्गन है, थर्ड आयली में हमारी अर्गन है, इसको प्लीका सेमिलूरिस कहते हैं, आपने पड़ाओगा जोगर्थी में, सोलर माने सोरी होता है, लूनर माने चंद्रमा होता है, जो आगे चंद्रमा जैसा है, उसे सेमिलूनर कहते हैं, से भी लूनरिस कहा जाता है, तो यह जो है, आप काम नहीं करते हैं, यह बात इक्स्वें करते हैं, यह बात इक्स्वें करते हैं, कि जो हमारे एंसेस्टर थे, वो कटिक लाइप थे, कैसे, अगर जो मानिया आपके काम करना बन कर दी, तो हमने शाय इसका इस्तमा एकुश नहीं हम डिसीजी कहें तो इसका हमें इस्तेमाल करना बन कर दी है जब हम जमीन पे चली है यह यह बात एक्स्पिन करती है कि हमारी जो एस्सेंट थे वो एकुईटिक में रहते थे और आपको पता ही है जीवन तेनिमार कहां हुआ पानी ने हुआ पानी का यह लाना खुब शूरए भी सर्थ माने लिखा इयर बिन्न मसल्स ये दूसरा घश्टी जलार का नहीं हिला के देखिए अबना कान से हिला के देख नहीं हिलेगा लेकिन गाहनस ने भैस में कुट्पविल्ली में हिलता है ऐसे इसे करता मतलब यहां जिनो मसल्स कंथि होती है इस लिए खुलता है जायव है कि जब आप बोलते हैं तो वह अपने कान को खीच के पीछे ले जाता है तो आप कान को खीच के पीछे ले जाता है तो कान को पीछे ले जाता है तो अपने बारे मताँ तो वह कान को पीछे ले जाता है तो ऐसे पकड़ दिया जाता है, कैमेरे तरह से भुमा के नहीं ले जाता है यह मसल्स है जो एक्टिव है इसका मतलग जो हमारे एंसेस्टर थे उनके कान घून के पीछी जाते थे यहां की जो मसल्स थी वह एक्टिव थी लेकिन आपका काम ने इन मसल्स का इस्तमाल बंद कर दिया आप उचेंगे क्यों तब क्योंका जबादी यह है कि हमारा जो एक मेरी सिंटर है जहां से हम बातों को सुनते हैं हम ऐसे सुनते हैं हम ऐसे सुनते हैं वो जो बातों को सुनते हो वारा hearing center जो है, वो ती अक्टिव होगया है, दूर से आप की गुराई करता है, और आप सुनते हो दिप सुन रहा था, मतलब मेरा hearing center अग्टिविट हो गया हम लोगों का, तो ने इस मुसल को इनक्टिव कर लिया, हम इसका यूस इसका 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 ना बंद करती हैं, लेकिन आप ऒलोगों में, आप जो हमारी students हैं, भूजो में गोगों में कहों मि कांग जो हल्की ह Belgique होंगे, और हम भी बताते हैं, तुम्हारी वरिजियर एप से हुई है एप लाइक एंसिस्टर आपके थे निक्ष देखिए तीसरा एक्जाम्पल साफ पेस्टीजर अरगन के देखिए और महसूस करिए खूस सुनक भी साय आपके ब्लड में भूल जाएगा मैं यह बात कहता हूं क्या कहा है यह खूस सुनक क्योंके रामु काका भी जानते हैं तो यह लिखा क्या है अंग्रेजी देख लो लिखा है वर्मी फ़र्व अपेंडिक्स कहां पाई जाती है यह बैं ना यह इन्टिस्टाइब आप आयों कि स्टुडेंटेंटें आपको तितरह पता ही होगा यह तो यह वर्मी फ़र्व इस इन्टिस्टाइब पाई जाती है और आपने अकसर सुना होगा कि यह जब हम पेड़े पर रहते थे मतलब जब मनीश पेड़ पर रहता था तो हर्म खाता था हर्मी बोरस था तो उसमें इस वर्मी फ़र्व अपेंडिक्स से शिलेज एंजाइम निकलता था नहां सुनन आप इस नहीं पाया है नहीं हो ता साथ यह काम करने बंद कर दिया क्यों कि मनुस्त पड़ा होष्यार एक जगह तो रहता आहिं आप ही कहा रहते हैं लागदाव में निकल पिता है तो यह वर्व फ़र्व एकनिक्स जो है जब मनुस्त पेर से निके जलीन पे आया और उसन उसमें इस पर भी फार अपंडिक्स का काम बंद हो गया तो यह क्या हो गया विस्टी जया आप पढ़ा जब इसे गंदा फूड चला जाता है तो डिजीज हो जाती है अपंडिसाइटिस पिर आप भी अधर्द होता है फिर जब आप इसको काट करके डाकर निकॉल देते हैं कि उसे अपंडिक्ड टोनी कि जाता है डगाल आप अपंडिक्स कर देते तो इसका मतलब आप जरूर बताता है कि जो हमेरे इंसेस्टर थे वो हर भी ब contemporary त्योंग किए थेowra josa अगर आप इसका अगला एसांपल है देखें सरह देखें सध UE तहुतर है कि नहीं वह कितो से किनाइम टीफ यह्टी युट कर मांश कहता है को कार्नी भरिस है अब बता कि में आंने तो मुरगर खाते का नो रहर है वह नहीं सकता digital करन आइस्ट के को इंपोर्टेंस नहीं आ हमारे कि निए हमारे कोई इंपोर्टेंस से इस्ति आपने पढ़ा होगा last molar या नहीं होगा तो आप जितने लोग होंगे पर नाम भी देता हूं फिर मैं आपसे बात करता हूं यह देखें यह last molar है इस teeth को उन लोग wisdom teeth कहते हैं क्या क्यों है Ahora Thiskind Saar में यह इसके निकलना से बुद्वान होता हूं यह 18-20 इस सार में निकलता है जब आपको जो बुद्वान होना होता है और यह तो जगरे के कुला रहे हूं कांके असपास here last are joint होता है और पिचारी को जगह पी नहीं मिलती रहने की और इसके काय आपके मजूरे में पे पेल होता होटा है और कभी-कभी आप निकला कर फीड़ते हैं डाक्ड्र डेन्टिस के पाज आता है निकाल के फैंग तेटा है इस टीफ का इस्तेमाल बाडी नहीं कर दही है आप है तो इए शाल निकल रहा है मुझे 20 साल में निकला आने वाले समय 32 साल में निकलेगा फिर 50 साल में निकलेगा फिर इखातम हो जाएगा इसका मतलब इस तीफ का इस्तमाल हिदन नहीं कर लहा है यह बात आपको सीखनी है तो कि नहीं हो गए लेक्टिक टिटिंगंद्रें एर्पिन्न मसल्स वर्मिफार अ जैनाइन ती लास्ट गुडर ये पांच होगै इसक्ते ते श्यम् LISA यहाँ पर देख सक्ते हैं gesprochen लोगति कि मनुस्था विगासे चैद्रागउ कि अगले चो विष्टीजयल आरगण है व existice情況 वर्म होडी ह्यर है हम लोगों की body फेर कुछ limited places पर एक लोगों की body skin hair है एक exiline hair है जो आर्पिक न होते हैं और एक pelvic hair है इनको छोड़कर हमारी body में अप limited locations पर hair पड़े हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसे भी load होते हैं जिनकी पूरी body फेर होते हैं। जो पुरि बॉडी अइस किसेढ है इसका मुझे जो वार्डी हेर इक चरक के वस्टी जाल जाै कर दाता है इसका मुझक में जो अगला है उसे हम लोग कहते हैं सीगमेंटल मसल साफ एब्डॉमें इसका काम घतम हो चुका अब यह काम नहीं कर रही है तो आप देखें कौन को से होगा है, लेक्टी टेकिल मेंब्रेन, एयर पिन्ना मसल्स, वर्मिफार अपेंडिक्स, केनाइन टीथ, लास्ट मोलर, बॉड़ी हेर, सेग्मेंटल मसल्स आपके डामन, तो तो तोल हो गया, इसका नाम कर दो ले, ये यॉफ है, और ये जी है, तो सिवान एक नाम ऊर है, अगर आप एक नाम ऊर देख ले, ये नाम है, जिसको लोग सीकम कहते हैं, अगर आपको याद हो गा, तो ये सीकम, अधर में हफ्ज का डाइशन, मतलब सिलुज का अधर आशन करता है, और जो रूमिनेंस है, जो जुगाली बनेते हैं, वहां पर, सि पीकम भी जो क्या है एक तरह का विस्टीजल आर्गन है यह देखिए एक नाम तो छूटा जा रहा है साब यह इसका नाम देखिए। कॉकिक्स क्या है यह क्या है आपने पढ़ा है कि गर्दम के पीछे जो वर्टीब्रीव में सर्वाइकल करते हैं इनकी संख्या साथ है चेस्ट के पीछे जो विंको थोरे सिख कैते हैं कि संख्या बारा है पेक के पीछे लंबर निकी संख्या पाँच है और लाफ्टी जहां पर यह बेड़ लगती है उसे कॉकिक्स केरते हैं तोटल बर्टिब्रीं गसाемque 26 से ऐडाल्ट में और चायल्ड में 33 है यह लास्ट बर्टिब्री है मतलब आंक में गुछ वहलोग कीशे व्ल्ट बांते हैं ऊजिम विद बलती वर typ बांते हैं इन बईर्टिब्रीं में जो आप ऐसे करते तो यह vertebrate move करती है, जितमी ही vertebrate, पेकर यह है जो caucix vertebrate, जो यह last vertebrate, मैं एसको लिख देता हूँ, मैं underline कर देता हूँ ताकि आपको फिल्गूल जलती न करें, यह last vertebrate, यह last vertebrate, vertebrate vertebrate, vertebrate, vertebrate कालम के movement में कोई help नहीं करती है, इसलिए यह काम करना बन कर रही है, और इस तरह से यह भी vestigial organ है, बेटा ध्यां रखियो इसको, हाँ, तो evidences में organic evolution में, यह मैं आपको तीसरा evidence महाने चल रहा हूँ, organic evolution का तीसरा evidence, तीसरा evidence यह है, अगर आप उसकी heading दिवाद करें, तो उसको लिखते हैं यह evidences from, evidences from etavism, etavism, या इसी बात को हम लोग reversion कहते हैं, चाहे हम इस evidence, etavism कहते हैं, चाहे इसे लोग reversion कहते हैं, यह next evidence है, जो आपके बारे भी आपको explain करता है, हमारे organic evolution को explain करता है, तो आपको पहले, economism और regression के बारे में सीखना है, मैं आपको एक simple school language में यह बताना चाहता हूँ, कि कभी-कभी ऐसा ही बच्चे पैदा होते हैं, इनकी पूछ निकले होती है, अभी आपने साइसा बच्चा नहीं देखा होगा, एक हजार बच्चों पे ऐसा एक बच्चा प पूछ जो है टेल कारिक्टर है, और मैमस का केस पे टेल खतम हो जाती है, टेल हम लोगों भी पाए जाती है, हमारी तो पूछ यह निकली है, नाप यह निकली है, तो पूछ गई कहा है, जब हम अपने embryonic development के होते हैं, मा के, युट्रस में हमारे development होता रहता है, तो उसमें ह अपने मुछ होती है, और पाबने का होती है, यह वो टेल धिले देरे metamarkosis होके खतम हो जाती है, वो दिले देरे उसका राइशन हो जाता है, हमारे body parts में इंकलूओर हो जाती है, जब कभी कभाथ जो हमारी evolution पे रहन खतम हो गहें, लेकिन कभी कभी फिर सरी अपीर हो जाते तो इसी प्लक्रिया को इताविज्म या रिवर्सन कहा जाता है मतलब अगर आपको ऐसा लिखा जाए ऐसी एक्स्पेंट किया जाए कि रिवर्सन क्या है आप लिख सकते हैं दोज आरगंस दोज आरगंस डिसपीर डिसपीर during course of evolution during course of evolution during course of evolution ऐसे आगन जो evolution के दो आगन खत्म हो गए but when they reappear this is called atavism ऐसे आगन हमारे body के ऐसे आगन जो evolution के दोड़ान खत्म हो गए लेकिन कभी कभार फिर से प्रकट हो जाते हैं फिर से दिखने लगते हैं ऐसे आगन को हम लोग इस प्रक्रिया को हम लोग atavism या reverse कर जाना मतलब वो आगन खत्म हो चुके हैं evolution के दोरान nature में उन्हें इस्तमाली में क्या खत्म हो गए जो हमारी mother nature है जिससे यह human आया है जिससे पुरी जीव आया है उसमें उस island के इस्तमाली में क्या खत्म हो गए तिखते ही नहीं है लेकिन कभी कभार जब दिखते हूँ हो अर्गन तो हमके देख साब यह अटाविस्म का एक प्रक्रिया है जो हमारे एंसिस्टर के बारे में हमें इंट्रीउस कुनाती है हमारे बारे में पताती ही कि हमारे भाई यह एंसिस्टर ऐसे थे जैसे आप एक्जाम्पोस देखिए एक्जाम्पल बिन आप एक्जाम्पल ही तो मानेंगे नहीं सारी बात एक्जाम्पल सही होती है तो एक्जाम्पल में देखिए पहला जो एक्जाम्पल है वो है Large Size Canine Teeth Large Size Canine Teeth मतलब यह हुआ कि कभी-कभी ऐसा बेवी पैदा होता है हम human population में ऐसा बेवी पैदा होता है जिसके दाओं बड़े-बड़े होते हैं जैसे जैसे आपने रानाय में एक नाम पढ़ा है सुर्प नखा सुर्प नखा सुर्प नखा माने जिसके नाकून सूप जैसे होते हैं मतलब उसके नाकून सूप जैसे थे सुचिए बड़े-बड़े नाकून रहों है और आज कल भी तो आपको कुछ नाकून दिखते हैं ऐसे बड़े-बड़े लग्दे वाले अपने हिसा समझ लिजी आप तो बरी साइच का दांप यह explain करता है कि जो हमारे एंसेस्टर थे वो कार्नी गोरेस थे दूसरा एक्जांपल देखे अब अब आप इसका दूसरा एक्जांपल देखे तो वो जो फेमस एक्जांपल है जिसके इन लोग चर्चा करते हैं वो करते हैं सर्वाइकल फिस्टुला की बात करते हैं यह आपको याद करना है क्योंकि यही पूछा जाता है यह वाला सर्वाइकल फिस्टुला दूसरा एक्जाम्पल है क्या है एक्जाम्पल सर्वाइकल अगर्वन के लिए लगता है पले आप याद कर दो यह सो हिंता है इसका फिस्टी लाकरम लगा है sudah मतलब समझो है जब आप काड़ेट्स के पढ़ते हैं काड़ेट्स का जब आप करिक्टर पढ़ते हैं तो जी पर फाडायंग को पर नहीं मैं लिग देता हूं टो फेरींघल ग Давай लोटने हैं तो वह पढोगा जाता है तो वह पानी में पाइजाता है गिर्श लेकिन वो काड़ेट्स जमीन पर रहते हैं उनमें ये लंक्स में कर्णमत हो जाते हैं यह है कांसेट्ट मतलब यह जिन से हर काड़ेट में पाय जाएगा इंपरियानी कंडिशन में हमारे अभी पाय जाता है लेकिन आप मारे हो फेफड़ा मन गया है कभी कभी कुछ बच्चा पैदा होता है और उस बच्चे की जहां गर्दन पर ऐसे जिसे लगता है कि इसने चीला लगा दिया है क मुद में धीर अव्ता उसी वावतार उस मुद में यह बाद दिखाई गोई है kalooreszen यहां से होता है इस जगा से यहां पर करिए रोस करिए जचा पे नरॉरा एक बच्चा किया होती है इसा बच्चा सर भायकी यहां थिष्टला होती है अर उससे जो है उससे जो है इनिमल सा जाती है लेकिन ये एक आप पता के जाता है क्या बताता है कि साहब आपके जो एंसेस्टर थे उनमें फरिंगल गिल्सेट्स यहां गर्दन के पाई जाती थी गिल्स के बारे इंसेस्टर एक्वेटिक लाइप रहते थे वालत एंफीबियंस की तरफ हमुली उठाता है एसे के थैं तक तुमारी जो एंसेस्टर थे वो मचलियां थी एंसेस्टर जो आपके थे वो एक्वेटिक थे गिल्स गिल्स कांटेंवाले ऐसे इसे थे जिम्में गिल्स थी एक और देख़े एक और देख़े प्रजिश साफ्ते कभी-कभी कोई बच्चा पैदाब होता है त लेकिन कपता जाए कोच वाने बाद में एनल वाने एनस के बाद कुछ भाई जाले चाहिए लेकिन हम लोगों को पुछ नहीं है तो गई कहां डिबलब्मेंट हो जब मारे डिबलब्मेंट होता रहता है अब मा की मुट्रस में तो वो टेल खतम हो जाती है लेकिन कभी-कभी अगर बेबी पैदा हुआ और उस बेबी में टेल पाई गई तो लोग कैते हैं राचिस पैदा हुआ और कभी-कभी तो गलबर हो जाता है लोग ऐसे बच्चों को जिन्दा ही रफना दे को हैं लेकिन आपको बाईलोजी के स्टुडिंट होने के नाते आपको ऐसे लोगों को यह लकाना है यह संभाना है यह काडियो का करिक्टर है और यह धीरे-धीरे खतंग हो जाएगा ध्या गजीरे अ पूरी बड़ीए आने हम वाह अवारे में काड़ी आ रिकिक्टर है तो आपको आपके एंसेश्टर के Een को यहां स्वेर के बच्चे का नहीं है यह बताते हैं कि आपके एंसेस्टर के पूरी बॉडी पे हेर था इस तरह से यह इस तरह आपके एंसेस्टर के बारे में एक्सपाराइशन करता है